हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं? आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि यूपी के सिक्योरिटी चैलेंजेस कौन-कौन से हैं बॉर्डरिंग एरिया पे। ठीक है, यूपी के जो बॉर्डर एरिया है वहाँ पे क्या हमारे सिक्योरिटी के चैलेंजेस हैं, उसको हम लोग आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो यूपी की बात करते हैं तो यूपी की बॉर्डरिंग एरिया कौन-कौन से होंगी? देखो, यूपी में एक हमारा इंटरनेशनल बॉर्डर नेपाल के साथ शेयर होता है और इसके अलावा देखोगे तो आठ स्टेट, ठीक है, एट स्टेट यूपी के बॉर्डर एरिया में है और एक यूनियन टेरिटरी है दिल्ली। तो ये हमारा बॉर्डरिंग एरिया हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारे यूपी का लोकेशन है। यूपी में इस साइड आप देखोगे नेपाल है, यहाँ पे आपको उत्तराखंड, यहाँ पे हिमाचल प्रदेश, फिर यहाँ पे हरियाणा, यहाँ पे गाज़ियाबाद के पास आपको दिल्ली देखने मिलेगा, फिर आपको हरियाणा देखने मिलेगा, फिर यहाँ पे राजस्थान और बहुत बड़ा सा पार्ट हमारा मध्य प्रदेश का, नीचे हमारा छत्तीसगढ़, फिर इधर हमारा झारखंड, यहाँ से बिहार। ये हमारा टोटल आठ स्टेट, एक यूनियन टेरिटरी, एक इंटरनेशनल बॉर्डर हमारा यूपी के साथ शेयर होता है। थोड़ा सा डिस्ट्रिक्ट भी पता होना चाहिए कि नेपाल के साथ कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट हमारा शेयर करते हैं और इन्हीं डिस्ट्रिक्ट में हमारा इंटरनेशनल बॉर्डर से रिलेटेड जो सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं वो हमें देखने को मिलते हैं। तो डिस्ट्रिक्ट हमारा, ये हमारा आप बोलोगे वेस्ट टू ईस्ट की ओर अरेंज्ड है। पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर एंड महाराजगंज, ये हमारा डिस्ट्रिक्ट नेपाल के साथ हमारा शेयर करता है। दिल्ली जो यूनियन टेरिटरी है, एक हमारा गाजियाबाद जनरली दिल्ली के साथ हमारा शेयर करता है। उत्तराखंड में पीलीभीत, बरेली, रामपुर, मुरादाबाद, बिजनौर, मुजफ्फरपुर और सहारनपुर उत्तराखंड के साथ है। हिमाचल प्रदेश के साथ एक ही हमारा डिस्ट्रिक्ट है सहारनपुर, ठीक है। हरियाणा के साथ हमारा सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बागपत, गौतम बुद्ध नगर और मथुरा। राजस्थान के साथ मथुरा और आगरा, ठीक है, राजस्थान के साथ मथुरा और आगरा। मध्य प्रदेश के साथ हमारा सबसे बड़ी एक बोल सकते हो कि हमारे बॉर्डर शेयर करता है यूपी का, मथुरा, इटावा, औरैया, जालौन, झांसी, यानी बुंदेलखंड वाला जो इलाका है उतना तो रहेगा ही, साथ साथ हमारा मथुरा इटावा भी हो गया, ठीक, मथुरा, इटावा, औरैया, फिर ये बुंदेलखंड वाला इलाका हो गया, जालौन, झांसी, ललितपुर, महोबा, बांदा, चित्रकूट और फिर यहाँ पे विंध्य वाला इलाका प्रयागराज, मिर्जापुर और सोनभद्र, ठीक है। मध्य प्रदेश साथ बुंदेलखंड वाला और विंध्य वाला जो इलाका है और इसके अलावा मथुरा और इटावा, औरैया, याद रखिएगा, ये हमारा मध्य प्रदेश साथ शेयर करता है बॉर्डर।
छत्तीसगढ़ के साथ एक ही हमारा डिस्ट्रिक्ट है सोनभद्र, झारखंड के साथ भी हमारा सोनभद्र है और बिहार में सोनभद्र से स्टार्ट होता है चंदौली, गाजीपुर, बलिया, देवरिया और कुशीनगर, ठीक है। ये हमारा आठ राज्य कौन कौन से हैं? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार, ठीक है। ये हमारा आठ राज्य हो गया। नेपाल के साथ और दिल्ली के साथ भी हमारा बॉर्डर शेयर करता है यूपी का। अब सिक्योरिटी चैलेंजेस की बात करें, देखो इंडिया में सिक्योरिटी चैलेंज बॉर्डर एरिया पे क्या है, आप देखो कि नेपाल के साथ हमारा एक पोरस और ओपन बॉर्डर है, ठीक है। इसके चलते हमारा ओपन बॉर्डर होने के चलते जो इलीगल माइग्रेशन होती है, ड्रग जो ड्रग्स हैं उनकी ट्रैफिकिंग होती है। इसके अलावा पाकिस्तान नेपाल को यूज करके वहाँ से जो हमारा जो नकली पैसे हैं वो भी हमारा इंडिया में भेजता है। ये हमारे नेपाल के साथ बॉर्डर जो एरिया है वहाँ पे क्या क्या सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं, ड्रग्स की ट्रैफिकिंग होती है और ह्यूमन के भी जो इलीगल माइग्रेशन वो भी देखने को मिलता है नेपाल के साथ। और इसके अलावा आप बोलोगे कि आर्म्स का स्ट्रगलिंग होता है, स्मगलिंग होता है, चाइना के चाइना भी यहाँ से आर्म का स्मगल करता है, ड्रग्स की ट्रैफिकिंग करता है, टेररिस्ट एक्टिविटी होती है क्योंकि इलीगल ह्यूमन की भी यहाँ पे माइग्रेशन होती है नेपाल के साथ, ठीक है। तो पहला हमारे सिक्योरिटी चैलेंज क्या हो गया, क्रॉस बॉर्डर इन्फिल्ट्रेशन हमारी होती है नेपाल के साथ। फिर ड्रग्स की ट्रैफिकिंग होती है, स्मगलिंग होती है, इसके वजह से इंडिविजुअल को तो हार्म पहुँचता है, साथ साथ कम्युनिटी और नेशनल सिक्योरिटी भी हमारे यहाँ पे बाधित होती है, ड्रग्स की ट्रैफिकिंग होती है और जो हमारे नकली पैसे भी नेपाल के थ्रू भेजे जाते हैं यूपी में। फिर इसके अलावा आप देखोगे तो हमारा झारखंड और छत्तीसगढ़ दोनों ही हमारे लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म से आ, एक तरह से परेशान है। तो ये जो बॉर्डर एरिया है खासकर सोनभद्र और कुछ हिस्सा थोड़ा चंदौली का भी, यहाँ पे लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म का कभी-कभी देखने को मिलता है, हालाँकि अभी बहुत ही कम हो गया है, फिर भी यहाँ पे थोड़ी सी नक्सलिज्म का जो प्रभाव है वो देखने को मिलता है सोनभद्र और चंदौली ज़िले में, ठीक है। ये हमारी दूसरी प्रॉब्लम हो गया। ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है हमारी नेपाल के साथ, तो इसकी वजह से इलीगल आर्म से आते हैं और वायलेंस भी इस रीजन में इसकी वजह से देखने को मिलती है। ये हमारा सिक्योरिटी चैलेंजेस हो गया। कौन कौन सी ह्यूमन के ट्रैफिकिंग देखने को मिलती है, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म है बॉर्डरिंग एरिया में, ड्रग ड्रग्स की ट्रैफिकिंग देखने को मिलती है, स्मगलिंग और क्रॉस बॉर्डर इन्फिल्ट्रेशन। ये हमारा मेजर सिक्योरिटी चैलेंजेस है उत्तर प्रदेश में बॉर्डरिंग एरिया का। और इस इससे आ, इसका सोल्यूशन है कि हम बेसिक जो इंफ्रास्ट्रक्चर है बॉर्डरिंग एरिया पे, ठीक है, जैसे सोनभद्र में आप देखोगे तो सोनभद्र में इंफ्रास्ट्रक्चर की कनेक्टिविटी थोड़ी सी पुअर है, तो उसको स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है, सर्विलेंस कैपेबिलिटी को इन्हेंस करने की ज़रूरत है, मॉडर्न जो हमारी टेक्नोलॉजी है बॉर्डरिंग एरिया पे, जहाँ पे आवाजाही होती है बॉर्डरिंग एरिया पे, वहाँ पे थोड़ा सा सर्विलेंस बढ़ाने की ज़रूरत है, जिससे कि पता चल सके क्या आ रहे हैं क्या जा रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम करके बॉर्डर मैनेजमेंट को हम थोड़ा सेफगार्ड कर सकते हैं और सिक्योरिटी चैलेंजेस जो हमारी हैं उसको हम कम कर सकते हैं। ये रहा दोस्तों यूपी की आज हम लोग डिस्कस किए बॉर्डरिंग एरिया को, और बॉर्डर एरिया में क्या क्या सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं इसको भी आज के इस वीडियो में कवर किए। तो आज के लिए इतना ही। कमेंट करके जरूर बताना वीडियो कैसी लगी। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.